आज का शीर्शत है अपना हाद जगनात Hello Friends, मेरा नाम मनुहार है दोस्तों कई बार जीवन के अनुभव हमें ऐसा सबक दे चाते हैं जो किताबें भी हमें नहीं दे सकती जीवन में ऐसे कई मोड आते हैं जब हम जीवन में अपने काम के लिए दूसरे पर भरोसा कर बैठते हैं और यहीं पर चूप जाते हैं जबकि जीवन नाम के इस चुनौती भरे सफर में हम केवल एक इनसान पर आख मून कर भरोसा कर सकते हैं वो इनसान है हम खुद खुद पर विश्वास करने वाला हमेशा सफल होता है आज इस वीडियो में मैं आपको यही बात एक कहानी के जरीए समझाने की कोशिश करूँगी धर्मुपाल एक बहुती महनती किसान था उसका एक बहुती प्यारा बेटा जीवन था उन्हें जीवन के अनुभवों से कुछ सीख मिलती है जिन्हें मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ धर्मुपाल की कड़ी महनत से उस साल बहुत अच्छी फसल हुई अपने हरे भरी खेतों को देखकर वा खुशी से फूला नहीं समा रहा था अब पसल काटने का समय आ गया था किन्तु इसी बात से किसी को कुछ चिंता हो गई थी पार्तिया थी धर्म की धर्मुपाल की खेत में इसी बीच चिडिया ने एक घोसला बना लिया था और उसके नन्हे मुन्ने चूलचे अभी उड़ नहीं सकते थे एक दिन धर्मुपाल अपने बेटे जीवन के साथ खेत पर आया और बोला बेटा जाओ अपने सभी रिष्टेदारों को खेत पर आमंतुरित करो और कहो कि वे अगले शनिवार को आकर हमारी फसल काटने में मदद करें यह सुनकर चिडिया के बच्चे बहुत खबरा गए और मा से पूछने लगे मा मा हमारत क्या होगा अभी तो हमारे पंख भी पूरी तरह ते उन्ने के लायक नहीं हुए है चिडिया ने कहा तुम लोग चिंता मत करो आगे आगे देखो होता क्या है अगले शनिवार को जब बाप बेटे खेट पर पहुँचे तो पाया कि एक भी रिष्चेदार वहाँ पर नहीं पहुचा था दोनों को इस बाद से बहुत नेराश हुए धर्मपाल जीवन से कहने लगा कि लगता है हमारे रिष्चदार मन ही मन हम से इश्या करते हैं इसलिए नहीं आए अब की बार तुम सब दोस्तों को अगले हफ़े के लिए आवंतरिक करो चिडिया के बच्चे फिर चिंता में पढ़ गए और चिडिया से फिर वही प्रश्न करने लगे चिडिया ने फिर वही जवाब दिया अगले हफ़े भी जब दोनों बाप बेटे खेत पर पहुँचे तो कोई भी मित्र मदद के लिए नहीं आया था तब धर्मपाल ने जीवन से कहा बेटा देखा तुमने हमने दूसरों पर जब भी भरोता किया तब कोई भी काम नहीं आया और निराशा ही हाथ लगी जो इंसान अपने काम के लिए दूसरों पर निर्भर होता है वह हमेशा पीछे रह जाता है और उसे हमेशा निराशा का सामना करना पड़ता है सर्मपाल ने अपने बेटे से कहा अब तुम खुद ही बाजार जाओ और फसल काटने का सारा समान ले आओ कल से हम दोनों मिलकर इस खेट को काटेंगे सुनकर चिडिया ने अपने बच्चों से कहा कि चलो अब जाने का समय आ गया है जब इनसान खुद ही अपना काम करने का प्रण कर लेता है तो ना तो उसे किसी के सहारे की दरूरत पड़ती है और ना ही उसे कोई रोक सकता है इसी को कहते हैं बच्चों की अपना हाद जगन नात इससे पहले बाप बेटे फसल काटने आते चिडिया अपने बच्चों को एक सुरक्षी जगह पर ले गई थैंक्यू फ्रेंट्स अपने विचार लाइक शेर और कमेंट्स करके बताईएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकॉन है उसे जरूर दबाईए जिससे मेरे चैनल के सभी अपटेट्स आप तक पहुंचते रहें